तो दोस्तों, आज मेरे घर पे हो रही थी लड़ाई। मेरे हस्बैंड ले आए सुबह सुबह लौकी, कह रहे थे मैं लौकी ही खाऊंगा और मेरे बच्चे कह रहे थे कि भैया आज संडे है, कुछ भी हो जाए लौकी तो हमें खानी नहीं है। तो मैंने सोचा चलो कुछ एक काम करते हैं, एक जुगाड़ करते हैं जिससे दोनों की ही इच्छाएँ पूरी हो जाएंगी। और ये रेसिपी ना ट्रस्ट में इतनी टेस्टी है ना, सभी मदर्स को पसंद आने वाली है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर लौकी ले ली। लौकी को एक बार अच्छे तरीके से धो कर इस तरीके से हम उसकी स्किन निकाल देंगे और उसके बाद हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। लाइक मेरे घर में ना बच्चे अक्सर लौकी खाने में बहुत नखरे करते हैं, इसलिए मैं हमेशा कुछ ना कुछ तिकड़म बिठाती रहती हूँ जिससे बच्चे लौकी भी खा लें और उन्हें पता भी ना चले कि मैंने उन्हें लौकी खिलाई है। और इतने शौक़ से खाते हैं ना, ट्रस्ट मी, आप देखते रह जाएंगे कि बच्चों ने लौकी ऐसे कैसे खा ली। तो बस यहाँ पर मैंने ढेर सारी लौकी को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। दूसरी ओर मैंने क्या किया था ना, दो घंटे पहले ही चने की दाल को भिगो कर रख दिया था। अगर आपके पास समय है तो दो से तीन घंटे के लिए आप चने की दाल को भिगो कर रख दीजिए। आधा कटोरी ये चने की दाल है और एक बड़े साइज़ का कच्चा आलू था। आप दो मीडियम साइज़ के आलू भी ले सकते हैं, कच्चे आलू। उनको इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर एक बार साफ़ पानी से हम वॉश कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर ले लिया है कुकर और सारी लौकी हमने इसमें डाल दी। साथ ही जो चने की दाल हमने भिगो कर रखी थी वो भी इस स्टेज पर हम सारी इसमें ऐड कर लेंगे। और जो आलू ले लिया है मैंने एक, वो भी इसमें डाल दिया है। आलू के छोटे-छोटे टुकड़े करने हैं, इस बात का आपको ध्यान देना है। साथ ही जो लौकी है उसको भी आप जितना छोटे-छोटे टुकड़े कट करेंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हमने क्या करना है ना, हमें इसमें डालना है पानी। तो मैंने एक बड़े ग्लास के करीब पानी इसमें ऐड किया है। लाइक इतना पानी ऐड करेंगे कि सारी चीज़ें डूब जाएं बस, बहुत ज़्यादा पानी हमें इसमें ऐड नहीं करना है। आप थोड़ा पानी ऐड करेंगे ना तो ये सारी चीज़ें बहुत जल्दी कुक हो जाएंगी। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक, इसका लगाएंगे ढक्कन और दो से तीन विसल बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे आने देंगे और फिर हम इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, इसकी पूरी स्टीम निकल जानी चाहिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से कुक हो चुकी हैं, बॉईल हो चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे ना, पोटैटो मैशर का इस्तेमाल करेंगे और इन सभी चीज़ों को मैश कर लेंगे। वैसे आप चाहें तो इसे बड़े वाले चम्मच से भी मैश कर लेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा, क्योंकि सब कुछ कुक हो चुका है। अच्छे तरीके से मैश करना इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना क्या होता है ना, बच्चों को पता लग जाएगा कि हम उन्हें लौकी खिला रहे हैं, इसलिए हम इसे मैश करते हैं। लाइक लौकी चना दाल अक्सर हम बनाते हैं। एक बार आप ये रेसिपी बनाएंगे ना, घर में सभी को बहुत पसंद आएगी।
अच्छा, आलू हमने इसलिए इसमें डाला है क्योंकि इससे क्या होता है, आलू से जो थोड़ी सी थिकनेस होती है ना इस रेसिपी की, वो बैलेंस हो जाती है, इसलिए हमने इसमें आलू डाला है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बट एक आलू से क्या होगा ना, थिकनेस भी अच्छी बैलेंस हो जाएगी और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। तो बस यहाँ पर हमने इसे पटेटो मैशर से बहुत अच्छे से मैश कर लिया, सब कुछ एकदम पेस्ट फॉर्म में हो चुका है। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच तेल ले लिया, उसमें हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के प्याज कटे हुए और इस तरीके से प्याज को हमें कुक करना है कि उनका जो रंग है वो लाइट लाइट गोल्डन ब्राउन आ जाए। आप यहाँ पर चाहें तो अदरक एंड लहसुन की पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो प्याज का रंग है वो हल्का सुनहरा हो गया है, तो दो बड़े साइज़ के टमाटरों की प्यूरी मैंने बना ली थी, वो प्यूरी इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। भाई जैसे ही जाएगी टमाटर की प्यूरी वैसे ही जाएंगे काफ़ी सारे बेसिक सूखे मसाले। तो हमने यहाँ पर डाल दिया है एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर का, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। दोस्तों एक टीस्पून के करीब मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है और थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि नमक हमने पहले भी बॉयल होते वक्त ऐड किया था, तो नमक फ़िलहाल थोड़ा सा डालेंगे। और एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे पाव भाजी मसाला। तो दोस्तों जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है पाव भाजी मसाला, वो इस रेसिपी का गेम चेंजर है, वो आपको यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऐड करना होगा। इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हम कवर करके तब तक कुक करेंगे जब तक ये मसाला भुन ना जाए और इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो। तो आप थोड़ी देर तक इसे कुक कीजिएगा, थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे ये मसाला देखिए थोड़ा सा ड्राई हो चुका है और इसमें से ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो इस स्टेज पर हम अपनी लौकी, चना दाल एंड आलू का जो मिश्रण है वो इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने सारी चीज़ें इसमें ऐड कर ली हैं और एकदम परफेक्टली इसकी कंसिस्टेंसी है, बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। यहाँ पर आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों आज मैं बना रही हूँ पाव भाजी, वो भी हेल्दी वाली। तो दोस्तों पाव भाजी बच्चों को बहुत पसंद आती है, बट अगर आप एक बार इस तरीके से लौकी वाली पाव भाजी ट्राई करेंगे ना तो इसके फ़ैन हो जाएंगे। इसका टेस्ट एकदम डिफरेंट है और बहुत ही कमाल की रेसिपी बनकर तैयार होती है। इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप घर की चीज़ों से बना लेंगे एंड ट्रस्ट मी आपको बिल्कुल होटल वाला टेस्ट मिलने वाला है। अब यहाँ पर हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। दोस्तों पाव भाजी की जो कंसिस्टेंसी होती है ना वो थोड़ी सी रनी होती है, तो उसको मैच करने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप के करीब पानी डाला है और थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है। तो फूड कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, वैसे आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे जो रेसिपी है देखने में बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल लगती है और सभी का दिल खुश हो जाता है, इसलिए ऐड किया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
एक बड़ा चम्मच मैंने इसका बटर का ऐड कर दिया इसमें और इन सभी चीज़ों को अब बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद हमें क्या करना है ना, इसे कवर करके 10 से 15 मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे। दोस्तों हमने इसमें चने की दाल का इस्तेमाल किया है, तो जब आप इसे धीमी आंच पर पकाएंगे ना तो धीरे धीरे ये गाढ़ी होती जाएगी एंड इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो धीमी आंच पर पकाना बहुत ज़रूरी है। आप एक कप पानी डालिए, सभी चीज़ें डालिए और कवर करके 10 से 15 मिनट छोड़ दीजिए। बीच बीच में आप चाहें तो उसे मिला लीजिएगा, पर बिल्कुल धीमी आंच पर ही हमें उसे पकाना है। दूसरी ओर मैंने यहाँ पर पाव सेक लिए हैं। तो दोस्तों मेरे बच्चों को ये रेसिपी पाव के साथ ही पसंद आती है, इसलिए मैंने यहाँ पर होल व्हीट पाव ले लिए हैं। आप चाहें तो इस रेसिपी को सिंपली रोटी के साथ भी इंजॉय करेंगे ना तो भी आपको पसंद आएगी। इवन ये वाली सब्ज़ी राइस के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। आप गर्मा गर्म राइस के साथ इसे सर्व कीजिए, आपका दिल खुश हो जाएगा। तो बस यहाँ पर मैंने पाव ले लिए हैं, थोड़ा सा बटर लगाया है, दोनों साइड से अलटते पलटते हुए बढ़िया क्रिस्पी क्रिस्पी हम कर लेंगे। काफ़ी ज़्यादा बटर लगाएंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए। और साथ ही ना मैंने कुछ प्याज महीन टुकड़ों में काट लिए थे, साथ ही उसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और नींबू का रस डाल देंगे। तो बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल वाला जो है ना साइड वाले प्याज बनकर तैयार हो जाएंगे, जो कि इस सब्जी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। बस पाव सिक लिए, प्याज हमने बना लिए और हमने धीमी आंच पर जो सब्जी रखी है वो भी कुक हो चुकी है। तो चलिए अब हम अपनी सब्जी को एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, इसका कलर कितना परफेक्ट है एंड इस स्टेज पर इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है कि किसी का भी दिल खुश हो जाए। ट्रस्ट मी, यहाँ पर जब मैंने ये रेसिपी बनाई ना तो मेरे हस्बैंड का मूड ऑफ हो चुका था। उन्हें लग रहा था कि चलो आज मेरी लौकी नहीं बनी, बट जब मैंने उन्हें ये सर्व की तब उन्हें पता लगा कि ये रेसिपी पूनम ने लौकी से बनाई है। तो बच्चे भी खुश हो गए और मेरे हस्बैंड भी खुश हो गए और मैं भी खुश हो गई, क्योंकि सभी ने अच्छे तरीके से इसे ख़त्म कर लिया। तो बस यहाँ पर ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ, ये देखिए बिल्कुल मार्केट में मिलती है ना पाव भाजी, बिल्कुल वैसी कंसिस्टेंसी है। खाते वक्त तो कोई नहीं बता पाएगा कि इसे आपने लौकी से बनाया है। अब हम इसे करेंगे गर्मा गर्म सर्व। आप इस रेसिपी को दोस्तों ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर यहाँ तक आपने ये वीडियो देखी है, वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर करें। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ ज़रूर शेयर करें, मेरे पेज को फॉलो करें और कमेंट्स में लिखकर बताएं कि क्या आपके बच्चे भी लौकी नहीं खाते, और ये भी कमेंट्स में लिखकर बताना कि आप ये रेसिपी कब ट्राई कर रहे हो। तो भाई देखा आपने कितनी टेम्पटिंग लग रही है, बहुत ही कमाल की। आप जब इसे खाना शुरू करेंगे ना तो अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। तो डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ ज़रूर मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।